हेलो दोस्तों, आप सबका हमारे इस प्यारे से ब्लॉग में स्वागत है। दोस्तों आज मैं एक छोटा सा ब्लॉग बना रहा हूं जिसमें आपको मेरा जो बगीचा है वो दिखाऊंगा, साथ ही मेरी जो पशुधन है वो दिखाऊंगा, साथ में जो संसाधन है वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो चलो दोस्तों ब्लॉग शुरू करते हैं। हाँ दोस्तों, तो मैं जिस बगीचे की बात कर रहा था वो यही बगीचा है। इसमें देखो आपको दिखाता हूँ ये क्या है, जो केला है, इस केले का पादप है। इस पर अभी केले लगे हुए हैं जो मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए दोस्तों, ये केले लगे हुए हैं। ये क्या है कि ये ग्रामीण इलाका है तो यहाँ पर ये केले पकते नहीं हैं, बीच में ही टूट जाते हैं। वैसे लगे तो काफ़ी मात्रा में हैं। ये देखिए अब ये नीचे तक फैले हुए हैं। चलो अब मैं आपको ले चलता हूँ दूसरी तरफ। दूसरी तरफ देखिए दोस्तों, यहाँ पर ये पपीते के पौधे हैं, इनके पपीते लगे हुए हैं। देखिए ये सर्दी के कारण क्या हुए हैं, थोड़े नष्ट हो गए हैं। इधर देखिए दूसरा, वैसे उच्च क्वालिटी की पपीता तो इनको नहीं कहा जा सकता, लेकिन कुल मिलाकर ठीक है। वो उधर तीसरा पादप है। अब चलो दोस्तों मैं हवेली के पीछे की तरफ ले जाता हूँ, जहाँ पर अधिक मात्रा में पौधे उगाए गए हैं। तो, तो मैं अभी क्या है कि हवेली के पीछे की तरफ आ गया हूँ। तो इधर देखिए ये है, ये नारियल का पादप है और इस नारियल के पादप के पास में उधर देखिए पपीते का पादप है। इधर मैंने क्या है जो गन्ना है, उस गन्ने के पौधे लगा रखे हैं। गन्ने, ये जो गन्ने होते हैं, ये जो हम बाहर से लाते हैं उस गन्नों की तुलना में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट होते हैं। मैंने तो इनको खा के देखा है। आप भी कहीं आए, कब जब कभी आए तो इधर इनका स्वाद ज़रूर लीजिए। यह देखिए दोस्तों, इधर जो हमारे पपीते हैं इनके ये जल चुके हैं। ये सर्दी इतनी ज़्यादा पड़ रही है कि ये नष्ट हो गए हैं। और देखिए ये गन्ना, अभी तो इनकी जो पेलियाँ हैं वो थोड़ी छोटी हैं, लेकिन ये बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट होते हैं। इधर हमने जो पत्ते गोभी है वो बो रखी है। इधर फिर से पपीता है। इधर ये आम के पौधे बा रखे हैं। ये देखिए दोस्तों, इधर ये सारे पपीते के पौधे हैं वो नष्ट हो गए हैं, जल गए हैं। और ये आम वाले पौधे की हालत तो आप देख ही लीजिए कितना जल गया है। ये इसके पास में है पत्ता गोभी, देखो सॉरी पत्ता गोभी है। ये पत्ता साइज देखिए कितनी अच्छी है इसकी। चलो दोस्तों अब मैं आ गया हूँ पीछे की तरफ। यहाँ पर हमारी जो पशु संपदा है वह ये हमारी जो भैंसें हैं वो हैं, आपको दिखाई दे रहे हैं। लगभग तेरह चौदह हैं इनकी कुल गिनती। और ये हमारा है, ये है दोस्तों हमारा पाडाराम जी, जो कि बिल्कुल ही कुंभा टाइप है। इसके सींग देखिए कितने मुड़े हुए हैं। I hope दोस्तों आपको ये ब्लॉग पसंद आया होगा। तो अगर आपको ये ब्लॉग पसंद आया है तो हमारे जो पेज है उसको फॉलो कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिए। बाय, धन्यवाद।